जोरिया आज जो हम यहां पर आप सब को मैंने बुलाया है उसका मुख्यकार्णी यह है कि कांग्रेस पाल्टी जो अपने आपको कहती तो है कि हम हिंदू हित की बात करते हैं लेकिन वो कारे उसका कोई व्यासा नहीं है जो हिंदू हित की बात हूँ तो उसकी कत्नी और कर्णी में जमीन आसमान का ंत्र है जब से यह पाल्टी बनी है तब ही से ही यह सरफ हिंदूओं को बेवखू बनाने का काम करती है अभी इन्होंने करनाटका में जो चुनाव हो रहे हैं वहां जो उन्होंने मैनिफेस्टो दिया है उसके अंदर इन्होंन को ये चाहताव चिताव नहीं देना चाहता हूं कठोर से कठोर शब्दों में कि वो अपनी ऐसी हरकतों से बाज आएं हिंदू विरोधी को तीदे चोड़ें वो क्या सोच के उन्होंने अपने मैनिफिश्टों में रखाया कि वो बजरंग दल को प्रतिबंदित करेंगे बज राष्ट्री है हिंदू वाहिनी इसकी कठोर शब्दों में निंदा करती है और कांग्रेस अध्यक्ष को ये चेतावनी देना चाहती है कि वो अपने मैनिफेस्टों में से इस शर्ट को वापस निकाले नहीं तो उनको गंभीर परनाम पूरे देश में भुगतने होंगे अ कोई हमारे जो धरम के कुछ संस्थाएं हैं उनको प्रतिबंदा लगाने की बास सोचे कभी ये संग पर प्रतिबंदा लगा देते थे कभी ये हिंदू आतंगवात का नाम लेते हैं कभी हमारे साधू सन्तों को निरदोश निरदोश- पृसर वारा- मानने- नया धिशलो उनको निर्दोश साबित किया जाता है तब वह बहराते हैं लेकिन जितना समय उन्होंने जील में बिताया उसका उत्तर दाइत्व ये कांग्रेस सरकार है इनकी गलत नीतियां हैं जिसके कारण ये आज एक कांग्रेस जो है इतनी बड़ी पाल्टी होने के नाते इतने छोटे इस तरफे पहुंचकी है और अगर इनकी यही हालत रही यही इनकी विचारदारा रही तो वह दिन दूर नहीं है जब संपूर्ण भारत वर्ष्टे कांग्रेस का सफाया हो जाएगा